पूज गुरुदेव, भोपाल, मद्धिर परदेश के डिपडिक कमिशनर सी सुधीर जी जैन, नमोस्तु प्रवक पोछ रहे हैं। गुरुदेव, कोरोना कांड के उपरांथ भारती अर्थ बैवस्था की दशा वद दिशा क्या और कैसी रहनी संभावित है। अगले कितने वर्सों में हम फिर सामानद दिशा में आ पाएंगे। गुरुदेव, किरिवके आपेशनर दिखे के अनुगरहित करें। कोरोना कोबीट नाइंटीन से भारती अर्थ बैवस्था की दशा और दिशा क्या होगे। और एल कितने वर्सों में फिर सामानी हो पाएंगे देखिए मैं कोई जोतसी तो हूँ नहीं और भवी से दिश्टा भी नहीं लेकिन जो कुछ मुझे दिख रहा है या समझ में आ रहा है उसके आधार पर मैं ये कह सकता हूँ कि ये बिभीश का पूरी बैश्वी कर्थ विवस्था को बुरी तरह तोल रही है प्रभावित की है और उससे भारत भी प्रभावित होगा इसमें कोई शंसे नहीं लेकिन भारत और भारत की जो विवस्था है उनको जितना मैंने समझा और जाना है उसे देख कर लगता है कि भारत में उतना प्रभाव नहीं पड़ेगा क्योंकि भारत में एक विशिष्टा है भारती लोगों की एक विशिष्टा है कि वे अपनी जीवन सहली परिस्थिती के अनुरूप बदल लेते हैं जब-जब आर्थिक संकट आता है हम खर्च पर कटवती कर लेते हैं यदि आने वाले दिनों में लोग अपनी लाइफिश्टाइल में बदलाव लाए अनावशक खर्च और अपब्बे से बचे तो इस आर्थिक शति की कुछ अंसों में भरपाई की जा सकती है दूसरा जो नुकसान हुआ है उसका रोन्या रोने की जगा हमें उत्पादकता बढ़ाने का प्रयास करना चाहिए उद्यम बढ़ाने का प्रयास करना चाहिए और उसके लिए स्वरोजगार को बढ़ावा देना चाहिए प्रदानमंत्री जी ने पे कुछ दिन पहले एक कहा था कि अब हमें आत्मे निर्भरता की ओर बढ़ना है भारत में इतनी बड़ी आबादी है श्रम के लायक हातों की कमी नहीं है श्रम के साथ यदि पूंजी का सही नियोजन हो जाए तो अर्थवेवस्था बहुत फली भूत होती है ऐसा कहा जाता है तो उसके लिए मैं यह कहूंगा की छोटे-छोटे रोजगारों को बढ़ावा दिया जाए और उसमें उत्पादक्ता को बढ़ाया जाए हर वेक्ति कुछ न कुछ रचनात्म करे और हर भारती बिशुद्ध भारती बन जाए वो प्रण कर ले किस बिशम इस्थिती में मैं भारत में हूँ तो केवर भारत की चीजे ही खरी दूँगा भारतीयों को प्रमुक्ता दूँगा बहुराश्टी कंपनियों को हम ज़्यादा तवज्जो नहीं देंगे भारती बाजार में केवर भारतीयता का सथकार होने लगे तो भारत की अर्थ ब्वस्था सुद्द्द होने में देर नहीं लगेगी मैंने सुना है कभी जापान की अर्थ ब्वस्था चर्मरा गई थी तो जापानियों ने एक नारा दिया था बी जापानी बाई जापानी जापानी बनो जापानी खरीदो मैं मानता हूँ आज सास्की इस्तर पर ऐसा नहीं हो सकता क्योंकि बहुत सारी अंतराश्टी ये संधियां है बैश्विक बंधन है लेकिन हर वेक्तिकत इस्तर पर तो ये करी सकता है और इसे करना ही चाहिए एक जनून आना चाहिए एक सोच लोगों की मननी चाहिए लोग एक दूसरे के साथ थोड़ा थोड़ा सपोर्ट करना सुरू कर दे मदद करना सुरू कर दे तो काफी कुछ बन सकता है बदल सकता है इस अर्थ ववस्था को सुधारनी के लिए अभी अभी मेरे मन में एक बिचार और आ रहा है हलाकि ये सरकार की नीती से जुड़ीवी बात है पर ये मेरी बात प्रधान मंत्री तक पहुचा देनी चाहिए इन पर बिचार करना चाहिए बिगत दिनों देश की अर्थ ववस्था को सुधारनी के लिए अलेक उपाय किये गए बिगत वर्सों में और काला धन भी ववस्थित करने के आउसर दिये गए पर अभी भी सुनने में आता है कि बहुत सारे लोगों के पास काला धन है जिन लोगों के पास काला धन है अगोशित संपत्ती है पहला तो मेरा उन्हें सुझाव है कि धन के प्रति ऐसी गर्दता किस काम की बहुत सारे लोग है जो कलोलों के स्वामी थे पूरा कुनुबा चला गया भारत में और भारत से बाहर एक दिन सब छूट जाना है धन के परती आसकती न रखो ऐसे लोगों को उदारता का पर्चे देना चाहिए और भारत में या भारत से बाहर जहां छिपा के रखी गई संपत्ति उसको उजागर करना चाहिए और सरकार को क्यों नो ऐसी नीती बनाकर उन्हें उजागर करने का अऊसर देना चाहिए ताकि जो लोग सरकार से लुका छिपी का खेल खेलते वे अपने ऐसे धन को धन की आसकती में दबाए बैठे हैं वो अपनी संपत्ति को घोशित करने का साहस कर सके उसका एक हिस्सा सरकार के कोश में जाए एक हिस्सा उनके पास हो ऐसी कोई नीती हो और नीती इस तरकी की हो कि सब लोग निर्भीक होकर अपना द्रब देश के खजाने में देने के लिए और अपनी संपत्ति को घोशित करने के लिए राजी हो जाए तो मैं समझता हूँ आर्थिक संकट के इस दौर में एक बड़ा सहरा बन सकता है अर्थ विवस्था के जो जानकार है जो इस पूरी बिधी और विवस्था को जानते है वे इस पर मन्थन करें विचार करें और यदि इस आपत काली की स्थिती में ये योजनाल देश हित में अनकूल लगती है तो लोगों को इसका लाभ मिलना चाहिए क्योंकि इसका फाइदा आंतता है देश और देश की जनता जनारदन को होगा यदि ऐसा किया जाए तो मेरी बुद्धी करती है देश फिर इस संकट से बहुत आसानी से उबर जाएगा क्योंकि डेट पड़ा हुआ धन किसी काम का नहीं है धन जब तरलता में बदलता है लिक्विडिटी में आता है तब ही वो काम में आता है तो ऐसे लोग जो किसी कारण से अपने धन को छिपाए बैठे हैं वे अपने अपराद के कलंग को भी धो पाएंगे और देश आगे बढ़े अपनी देश भक्ती का परचे दे पाएंगे सरकार यदि ऐसी किसी नीती पर विचार करेगी तो मैं समझता हूँ ये बहुत अच्छा उपाए होशकता है